नमस्ते दोस्त में रवी आपको ग्राफ्टिंग का साथ साथ भी इसमें बताऊंगा आपका साइन कैसा होना चाहिए इसमें कौन से कित लगते हैं आपका ग्राफ्टिद प्लान का ग्रोथ नहीं होता है उसके लिए क्या उपाय है इस वीडियों पूरा देखें जो आप साइ क्या क्या रख करना चाहिए देखिए जो हमने इतना जड़ा इक अथा कि हैं कटके और इसको किसी में रखा जाए देखिए पाले आप कभी साइन लिए सुबा में काती है तो दो पहर में तो आं काट के पूल्थिम पाय कर देजिए पाय करने से पौधे दाइमेज ने तो आप उसको जल जल्द ग्राफ्टिंग कर दें क्योंकि जो मौसम जून का मौसम होता है उसमें आप ग्राफ्टिंग क्या-क्या सौधानिया करना है तो आपको मैं वीडियो मताऊँगा आप मेरे वीडियो बने रहे आप मेरे चैनल पर नहें तो लाइक करे लिए वाला बट दोस्त मेरा भी यह देखी हमने जो grafiting किया है उसमें देखिये settlement और सिकें स्टेप निकल चुका है grafiting के ऊपर निसको इसी तरह से आप ऒशाने पर को पर सकते हैं जो मेरे पीछे हमने grafiting किया हैं बहुत सारे grafiting करना भी बाकी आप ग्राफ्टिंग की है, वो पनक रहे हैं, आपको बता हैं जानों देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच स्टेप का है, मैं पांच स्टेप में से हमने दो स्टेप को कत करना है, और कौन सा कत करना है, जो रेड़ है और जो हराई ग्रीन वाला है उसको हमको कट करने के बाद इसमें मैं जुआंट करूंगा जुआंट करने से पहले आप अच्छी तर समझ लिए जो गुथली वाला पौधा होता है जो मदरूत होता है क्योंकि वह पतला रहेगा जो हमने जो फल देता है जो साइन लिया न वह मोटा यान दोगुणा रहेगा तो चल जाएगा जिसे वह पकड में अच्छा राता है कभी मीं साइन को कट करें एक इंची या दो इंची लंबाई कर लेजिए साइन को कट करते समय आपको ध्यान दे दोनों साइट एक और ज्यादा करने के बाद एक और हलका करने के बाद लेबल देख लें दोनों साइट है तब उसी आप दोनों साइट एक समान कट करके आप ग्राफ्टिंग के लिए उपयोग में कर सकते हैं देकि हमने जो ग्राफ्टिंग के लिए जो साइन आपको निकले ताकि ग्राफ्टिंग के बाद वो निक्षे से पर्णकना चालो हा जाता है इसलिए आप जो हमने साइन लिये हैं अब मैं इसमें कट करके यानि फार के लगाऊंगा आप जिनना साइन का 2 इंची है या 1.5 इंची है उसको उसमें डाल दीजिए और जो पोल्थीन है इसको आप 2 इंची या 3 इंची के तोड़ लिजिए तोड़ने बाद उसको खिच लिजिए अब बहुत ज्यादा ना खिच के बाहने आप मीडियम में खिच के बाहने ज्याद मैं बताऊंगा किस मौन्थ में ग्राफ्टिंग करना चाहिए और कैसे करना चाहिए और कहां अस्थान रहा रखता है उसका क्योंकि सभी अस्थान है तो आपके लिए अच्छा रहाएगा अब मैं इस वीडियो में बहुत सारे भी ज्यान देना बाकी है देखिए ग्राफ्टिंग बाद आप इस पर काइप लगा देए देखिए मेरा जो जो साइन दिये है देखिए पुल्थी में रखे हैं और इतना सारा हमने ग्राफ्टिंग कर दी है और ग्राफ्टिंग को धकने के पहले दिखा रहे हैं आपको जो मेरा जो साइन हमने इक उसमें सारे बद में देखिए गती उत्पन हो गई है यानि निकलने वाला है बद इस पोजीशन में आप कभी ले तो उसमें देखिए बद निकलने वाला हो तो आपका पौधा 100 में 100% पकड़ेगा क्योंकि आप साइन जब अच्छा नहीं लेंगे तो आपका पौधा खराब हो जाएंगे कभी भी आप ग्राफ्टिंग करें जो ग्राफ्टिंग के नीचे पतियां होना चाहिए पतियां भोजन को बनाए रखता है आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट अबस करें जो साइ करें बद्दिखनाच प्रारम हो जाए तो आप उसे निकाल दें निकालने से पौधए आपका खरां नहीं होंगे अच्छे ग्रोप जाएंगे आप इसको कब निकाले आप शूभा भी मूझे साम को बेस्यों किसीनिट निकाल सकते है इसको जिससे आपका पौधा अच्छा हो जाएगा अब आता है बात जो पोधे में कित लगते हैं उनके लिए एक आता है साइपर मेथीन एक ग्राम या देर ग्राम प्रत लीतर के हिसाब से या आप यूं समझे एक या देर यमेल प्रत लीतर के हिसाब से आप इस प्रे कर दीजिए आपके मैंगो प्लांद पे जिस आपका जो पहुदा होता है न्यूब पत्या निकलती हैं यह देखिए साइपर मेठी ने इसको आप जो एश्प्रिंट है और एनपीक है दोनों को आपस में भी मिला के इसका मात्रा किना चाहिए जो एनपीक है इसको कभी इस पर करें एक ग्रम पर लीटर और जो इस मैंगो जो grafting होता है निख जो जून का सबसे फर्षी में सब्सक्राइब कर सकते हैं जो जूनवे अब करें तो आप अपने प Punjant को अस्ताई ही रखने लले उसको spraying promotion ना करें और जुग्झअ गार्व ट्राम करें और का मैंगो पकड़ेगा नहीं सुख जाएगा क्योंकि उस समय हुआ आपको मेरा वीडियो एक कैसे लगा कमेंट करें मैं आपका दोश्ट रभी भांगे साइथ 15 दिन पर एक बार यान पी के महिनिम